दुनिया में कई तरह के लोग हैं जिन्होंने अपनी खुपसूर्टी और अपनी टैलेंड से दुनिया को अपनीतर आकरशत किया है और लगभग आप भी यह जानना जाहेंगे कि दुनिया के सबसे खुपसूरत आद्मी कौन-कौन है आपको बताते चलें कि दुनिया के सबसे हैंजम आदमी की लिस्ट में से ज़ादत है लोग मॉडल, अभने इता या फिरवे समरिद्ध परिवारों से आते हैं ये लोग बहुत अच्छे और आकरशक दखते हैं और अपनी करियर में सफल रही है और इसी वज़े से इनको पूरी दुनिया अच्छी तरह से जानती है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको वदाऊंगे दुनिया के दस सबसे हैंजम आदमियों के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं शाहित कपूर शाहित कपूर का जन्म 25 फरवरी 1981 को पंजाब में हुआ वे बॉलिवुड के सबसे खूपसूरत दिखने वाले अभनेताओं में से एक हैं लेकिन दुनिया के सबसे हैंजम आदमियों के लिस्ट में वो दसवे नंबर पर हैं शाहित ने अपने करियर के शुरुआत म्यूजिक वीडियो से की लेकिन बाद में उन्होंने बॉलिवुड में जाकर अभनाव में भी परचम लहराया ब्रेट पिट ब्रेट पिट का जन्म 18 दिसंबर 1963 को सईयुक्त राज अमेरिका में हुआ था वह बहुत ही प्रसद सेलिबरिटी और अभनेता हैं जिन्होंने अपने उत्करस्ट अभनाव के साथ कई हिट फिल्में दी हैं ब्रेट पिट को देखकर आप उनकी उमर का अंदाजा नहीं लगा सकते पर वो असल में 30-5 साल के हैं मगर अभी भी बहुत ही जमान और आकर्शक लगते हैं उनका उचा लंबा कद उनकी गहरी आँखियों और आकर्शक मसकाल किसी भी महिला को आसानी से अपनी तरफ आकर्शित कर लेती हैं दुनिया के 10 सबसे हंजम आद्मियों में नौवे नंबर पर रखा गया है नूह मिल्स एक प्रसिद कनेडियन मॉडल और अभी नीता हैं जिनका जन्म 26 अपरेल 1983 को हुआ था उनके फिटनेस और सुडॉल शरीर और ही जलांखे और भूरे बालों का रंग देख कर उनको दुनिया के 10 सबसे खूपसूरत पुरिसो की लस्ट में जगह दी गई वह अभी भी कवारे हैं और कनाडा में विबन फिल्मों पर काम कर रहे हैं वह मॉडलिंग को अपने जुनून की रूप में मानते हैं जिसे उन्होंने कॉलेज की दिनों से शुरू किया था सल्मान खान अगर आप एक भारती हैं तो शायद सल्मान खान के बारे में आप अच्छे से जानते ही होंगे सल्मान खान का जन्म 27 दिसंबर 1965 को इंदौर भारत में हुआ था वे एक अच्छे अभिनेता और नर्माता के साथ परफिक्ट मॉडल भी हैं उनके उतक्रिस्ट अभिनय के लिए उन्हें कई पुरसकार भी मिले हैं हाला कि सल्मान खान की उम्र 50 के पार हो चुकी है लेकिन उनको और उनके सरीर को देखकर लगता नहीं कि वो 50 प्लस हो गए है रतिक रोशन रतिक रोशन को भी आप जानते ही होंगे जो अपने सुडॉल बॉडी और अपनी हेजल आख हो और अपने जबर्जस डान्स के लिए बॉलिवुड में अच्छी तरह से जाने जाते हैं मगर उनकी खुबसूरती और उनका टैलेंट यही नहीं रुका बलकि उनको पूरी दुनिया तक ले कर गया और फिर वो दुनिया के सबसे खुबसूरत पुरुशों की लिस्ट में शामल हो गए Godfrey Gao Godfrey Gao ताइवान के सबसे खूपसूरत और दुनिया के पांचवे खूपसूरत आदमी है। इनका जन्म 22 सितंबर 1984 को ताइवान में हुआ था जो एक अभिनेता और एक मॉडल भी है। वह सबसे स्टाइलिस आदमी भी हैं क्योंकि उनके पास अच्छा ड्रेसिंग सेंस और वे अच्छे फैशंग के कपड़े पहनते हैं। जिससे उनका लुक और भी आकरशक नजर आता है। और दुनिया भर की लड़िया उनके पीछे पागल रहती हैं। Chris Evans अमेरिका के प्रसिद्ध अभिनेता और मॉडल हैं। ये कप्तान अमेरिका की चारों सीरीज में अपने जबरजस्त अभिनय के लिए विस्वविख्याद भी हैं। और इसके अलावा, उनकी आखे और उनका शेविंग स्टाइल और उनका हेर स्टाइल उनको और भी आकरशक बना दीता है। जिसके कारण उनको दुनिया के सबसे खुबसूरत दसाद्मियों के लस्ट में शामल किया गया है। उमर बुरकान अलगाला, नाम तो नाम परनों नहीं तो सच में अपने इस नाम को दुनिया भर में भी बढ़ा कर दिया, अपनी खुबसूरती और मॉडलिंग से। उमर बगदाद में जन में हैं, लेकिन रहते सौधी अरब में हैं। जस्टिन टूडो, आप इनको गलती से भी कोई अभिनेता न समझ लेना, हाँ, क्योंकि ये कोई अभिनेता या मॉडल नहीं, बल्कि उटावा के नेता हैं। इनका जन में उटावा के पुर्व प्रधान मंत्री वपिता पियर टूडो और मा मार्गरेट टूडो के घर में हुआ था। लोग उनको न सिर्फ उनकी खुपसूर्टी के लिए प्यार करते हैं, बल्कि उनके सामाजिक कारियों और मानवता के लिए भी उनको प्यार करते हैं। सबसे प्रसिद्ध अमेर की अभिनेता और निर्माता। टॉम क्रूज दुनिया के सबसे खुपसूरत आदमी है। हलाकि इनका जन्म 3 जुलाई 1962 को हुआ था जिसके कारण उनकी उम्र 50 प्लस हो गई है। लेकिन उनको कोई फर्क नहीं पटा क्योंकि अपने खुपसूरत नजर और टेज व्यक्तित्व के लिए दुनिया भर में आज भी महिलाएं उनके लिए पागल हैं। और उन्हें चाहती हैं। टॉम क्रूस दुनिया के सबसे अच्छे दिखने वाले व्यक्ति हैं। अपने उतकरिस्ट अभिनाय के कारण उन्हें तीन बार गोल्डन ग्लोग पुरसकार से सम्मानित किया गया। तता इसके अलावा वह दुनिया के सबसे अमीर अभिनेताओं में से एक हैं। तो इस तरह दुनिया के 10 सबसे अंच्छे अमादमियों की लिस्ट में टॉम क्रूस का नाम पहली नंबर पर बना हुआ है।